नश्कार दोस्तों कैसे हैं आप हम एक बार फिर से हाजिर हैं एक नई वीडियो के साथ और आपका स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पे दोस्तों चंडीगड में नई गवर्मेंट गेस्टीचर्स की रिकूट्मेंट आ गई है प 01TT के सभी सब्जेक्स के लिए है उसी के सास अथ मिस्सलैनिस केटेगरी टीचर्स की रिकूट्मेंट भी आई हुई है इनके लिए ओन-ライन आपको आविधन करना होगा और चाहे आप इंडिया भारत के किसी भी कोने किसी भी राज्य किसी भी केंदरशासित परदेश में रहते हो इन पदों के लिए ओनलाइन आवेदन कर सकते हो सारी चैनकारी इस recruitment से जड़ी हुई बिलकुल विस्तार से इनके official notification के माध्यम से हम इस वीडियो में आपको provide कराने जा रहे हैं आप वीडियो को शुरू से लेके आखिर तक जरूर से जरूर देखे और all over India लेवल से teachers recruitment से जुड़ी latest update सबसे पहले पाने के लिए आप हमारे इस YouTube चैनल को जरूर से जरूर सबस्क्राइब कर ले तो अच्छी कर दोस्तों अब शुरू करते हैं आज का अपना ये वीडियो पहले देखेंगे इनका official notification और उसके बाद official website जहां पे आपको इनके लिए online आवेदन करना होगा ये है दोस्तों इनका official detailed notification नवद्दे विधालने समीती regional office चंडिगड के तरफ से teachers recruitment का notification जारी कर दिया गया है ministry of education department of school education and literacy government of india regional office चंडिगड ये देखें notice for empenlement engagement of services of teachers FCSA and female staff nurse on contact basis रंजी दोस्तों नवद्दे विधालने समीती में contactal basis के teachers की recruitment आ गई और ये recruitment का notification जारी किया गया है पंजाब स्टेट के लिए, हिमाचल परदेश के लिए, जम्मू कश्मीर के लिए, लद्दाक के लिए और चंडिगड के लिए हाँ जी दोस्तों पंजाब हिमाचल प्रदेश के साथ साथ जम्मू कश्मिर यूटी लदाख यूटी और चंडिगड यूटी में जितने भी नवद्य विधाले हैं उन सभी के लिए टीचर्स रिकूट्मेंट का ये कंबाइंड नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है यहाँ पे PCTs, TGTs, Miscellaneous Categories Teachers, Vocational Subject Teacher, FCSA और Female Staff Nurse की Recruitment है प्योरली Contactal Basis की Recruitment आई हुई है ये Official Website है दोस्तों इस Official Website पे आपको Link मिल जाएगा जहां आप इनके लिए Online आविदन कर सकते हैं अजी दोस्तों आप आविदन करेंगे उसके बाद छटनी करके शोटलिस्ट किया जाएगा और सिर्फ शोटलिस्ट किया जाएगा है कहां आपको जाना है इन्ट्यू के लिए आविदन करने की अंतिम्ति थी 22 अगस्त 2022 है ये है दोस्तों ओफिशल Website नवद्दे विधाले समीथी चंडिगर्ड रीजन की ये देखे दोस्तों ये Official Website है Official Website पे आप यहां नीचे आएंगे More Circular पे क्लिक करेंगे तो इस तरह से ये पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा ये देखे क्लिक ये लिंक है दोस्तों इस लिंक पे आप क्लिक करेंगे ये पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा बाकी की जानकरी Guidelines वेगारा क्या Elisibility Qualification required है subject के according आप यहां सीरियल लंबर 13 और 14 पे क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं PDF आपके सामने डाउनलोड हो जाएगा और उसे द्यान से पढ़ लीजेगा आविदन करने से पहले और आविदन करने की अंतिम्तिती 282,022 है जैपूर रीजन के लिए आविदन करने की अंतिम्तिती 282,022 है जैपूर रीजन के अंडर में हरियाना, प्राजस्थान और दिल्ली के नवोदे भी धाले आते हैं अगर आप वहाँ आविदन करना चाहते हैं जैपूर रीजन के लिए तो वहाँ पे भी आविदन कर सकते हैं 21-2022 तक तो ठीक है दोस्तो मेंन में सारी चेहनकारी इस रिकूर्टमेंट से जुड़ी ही आपको वीडियो के मादन से प्रोवाइड कराए गई वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर करें तो चीक है आज अब ही के लिए तना ही फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ तक के लिए नमस्कार